इरफान की बेल आधार कार्ड वाले मामले में उन्होंने काउंटर के लिए टाइम दिया है चार हफ्ते का, और वो भी पंद्रह सोलह फरवरी तक पूरा हो जाएगा। तो I hope कि उसके बाद इरफान की बेल आधार कार्ड वाले मामले में हो जाएगी। तो ये कहीं ना कहीं पुलिस का एक जानबूझ के किया हुआ काम कि हम सारे एविडेंसेस नहीं लगाएंगे, सिर्फ वही एविडेंस लगाएंगे जो किसी को आरोपी बना सके। यदि कानपुर पुलिस को गैंगस्टर में लिखी हुई एफआईआर और गैंगस्टर की एफआईआर का जो आधार है, यदि अपराध से अर्जित डेढ़ सौ करोड़ नहीं डेढ़ करोड़ की भी संपत्ति हो तो कानपुर पुलिस को बिल्कुल सीज कर लेनी चाहिए।
समाजवादी पार्टी विधायक इरफान सोलंकी के मामले में हाईकोर्ट से लगातार एक के बाद एक पांच बेल होने के बाद कानपुर पुलिस की टेंशन कुछ बढ़ गई है। लेकिन बात करी जाए अभी irfan solanki और रिजवान सोलंकी की, जो कि मेन अक्यूज्ड हैं पूरे केस में, उनको अभी हाईकोर्ट से कोई राहत नहीं मिली है और उनकी बेल को खारिज कर दिया गया है। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं irfan solanki के काउंसिल गौरव दीक्षित, जो सुप्रीम कोर्ट मूव कर सकते हैं इस पूरे मामले को लेकर जानेंगे। गौरव जी, ये बताइए कि हाईकोर्ट से आपके क्लाइंट रिजवान और इरफान, इन लोग को अभी राहत मिलती नहीं दिख रही है, अब आप लोग का आगे का स्टेप क्या होगा?
हाई कोर्ट में मैं चार लोगों के लिए अपीयर हुआ हूँ, irfan solanki, रिजवान सोलंकी, अख्तर मंसूरी और अनवर मंसूरी, जिसमें आधार कार्ड वाले मामले में अख्तर मंसूरी और अनवर मंसूरी की बेल हो चुकी है। पुलिस के अच्छे थे, अपोज अच्छे थे, स्पेशल काउंसिल भी थे, लेकिन हाई कोर्ट को बेहतर लगा बेल देना। मामला प्राइमा फेसाई उनके लिए नहीं बन रहा था, इसलिए हाई कोर्ट ने बेल को ग्रांट किया। इरफान की बेल आधार कार्ड वाले मामले में उन्होंने काउंटर के लिए टाइम दिया है चार हफ्ते का, और वो भी पंद्रह सोलह फरवरी तक पूरा हो जाएगा। तो I hope कि उसके बाद इरफान की बेल आधार कार्ड वाले मामले में हो जाएगी। आगजनी वाले मामले में रिजवान सोलंकी मेन एक्यूज्ड हैं और irfan solanki को एक्यूज्ड हैं। तो चूंकि को एक्यूज की बेल हाईकोर्ट से पहले खारिज हो चुकी थी, इस वजह से रिजवान सोलंकी की बेल को खारिज किया गया, यही ऑर्डर में आया। अब हमारी तैयारी होली के बाद सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए है, क्योंकि अभी कुछ डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट कर रहे हैं, चार्जेस फ्रेम हो जाएं, बयान वगैरह हो जाएं, तो उसके बाद हमें आसानी हो जाएगी कि हम, हम बेल आराम से करवा सकेंगे सुप्रीम कोर्ट से।
पुलिस की इन्वेस्टिगेशन पे आपने काफ़ी सवाल उठाएगा, चाहे वो सीडीआर की डिटेल्स हों, उसमें कहीं ना कहीं डिस्पैरिटी हो, कहीं ना कहीं जो है कॉन्ट्रडिक्शन हो, उसके बारे में क्या कहें?
अ, मैंने 10 जनवरी को पुलिस कमिश्नर साहब को एक एप्लीकेशन दी थी हाई कोर्ट के एक आदेश का उल्लेख करते हुए, जिसमें हाई कोर्ट ने एक स्ट्रक्चर पास किया हुआ था कि सीडीआर और लोकेशन एक्यूज्ड की, विटनेस की, कंप्लेनेंट की लगाई जाएंगी। पर आगजनी वाले मामले में सीडीआर का उल्लेख तो किया गया कि साइबर सेल से मांगी गई, सर्विलांस से मांगी गई, उसको दाखिल करने की बात भी विवेचक ने कही है, लेकिन पूरी केस डायरी में कहीं पर भी न सीडीआर है और न ही उसके कोई भी पेपर उसके साथ अटैच किए गए हैं। माने पुलिस कमिश्नर साहब को भी इसी बात पर एप्लीकेशन दी गई थी, क्योंकि आईओ ने कहीं पर भी उन चीज़ों को ऐड नहीं किया, कहीं पर लगाया नहीं है। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ पे एक डाउट खड़ा हो रहा है कि विवेचक किस तरीके से मनमाने ढंग से काम कर रहे हैं कि हाई कोर्ट का आदेश है कि आपको सीडीआर लोकेशन ये सब लगानी है, और उसके बाद भी वो उल्लेख तो करते हैं सीडी में पर उसको ऐड नहीं करते हैं। पुलिस कमिश्नर साहब आदेश करते हैं, उसके बाद भी वो सप्लीमेंट्री में भी दाखिल नहीं करते हैं। जबकि दूसरे मामले में इरफान की लोकेशन शाम छः बजे से लेकर रात के साढ़े ग्यारह बजे तक रजबी रोड पर है, ये खुद पुलिस ने माना है दूसरे मुकदमों में, और उसको इसका पार्ट नहीं बनाया गया। तो ये कहीं ना कहीं पुलिस का एक जानबूझ के किया हुआ काम कि हम सारे एविडेंसेस नहीं लगाएंगे, सिर्फ वही एविडेंस लगाएंगे जो किसी को आरोपी बना सकें। जबकि पुलिस का काम जैसा सीआरपीसी में है कि कलेक्शन ऑफ एविडेंस है, पुलिस को नहीं तय करना है कि कौन अपराधी है कौन नहीं है। पुलिस का काम है साक्ष्यों को इकट्ठा करके न्यायालय में प्रस्तुत कर देना। ये न्यायालय का काम है कि कौन आरोपी है या कौन अपराधी है या नहीं है, वो न्यायालय तय करेगा।
बात करी जाए अगर कानपुर पुलिस की तो उनका दावा है कि irfan solanki और रिजवान सोलंकी से जुड़ी 150 करोड़ के आसपास की प्रॉपर्टी चिन्हित करी गई है, जिसे आगे जाके जिस पर कार्रवाई होगी। इस पर आपका क्या कहना है?
यदि कानपुर पुलिस को गैंगस्टर में लिखी हुई एफआईआर और गैंगस्टर की एफआईआर का जो आधार है, यदि अपराध से अर्जित डेढ़ सौ करोड़ नहीं डेढ़ करोड़ की भी संपत्ति हो तो कानपुर पुलिस को बिल्कुल सीज कर लेनी चाहिए। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, अपराध से अर्जित, किसी की पैतृक संपत्ति नहीं, इस बात पे ध्यान देना चाहिए।
आपको लगता है 150 करोड़ का जो ये फिगर है कहीं ना कहीं ठीक है, कानपुर पुलिस तो इसको ऑन रिकॉर्ड कह रही है?
ऑन रिकॉर्ड तो डेढ़ करोड़ नहीं है, अब डेढ़ सौ करोड़ पुलिस कहाँ से ला रही है? अब या तो ये सारी संपत्तियां पुलिस के पास स्वयं हैं, या फिर जो उनके मिलने वाले हैं, जानने वाले हैं, उनको जानबूझ के फंसा रही है इसीलिए, ताकि हम कहीं ना कहीं सरकार के उच्चाधिकारियों की नज़र में बहुत अच्छे हो जाएं। पर वास्तविकता जब उच्चाधिकारियों और सरकार को मालूम चलेगी, माननीय मुख्यमंत्री जी को मालूम चलेगी, तो उसके बाद पैमाने बदल जाएंगे।
कानपुर कोर्ट की बात करी जाए तो 2 तारीख तय करी गई है, क्या इरफान उस दिन आ सकते हैं कानपुर, उनको पेश किया जा सकता है?
बांग्लादेश वाले मामले में रिमांड तो लिया गया है, बी वारंट का तामीला हुआ है। अब कोर्ट ने तो कहा है दो तारीख, बाकी देखिए पिछली बार भी पुलिस नहीं लाई थी खुद से, अब की बार पुलिस ले आती तो बहुत अच्छा है।
उच्च कोर्ट से आपको उम्मीद है कि आपको न्याय मिलेगा?
न्याय तो कोर्ट से ही मिलता है, पुलिस के तरीके अपने हैं और जिस तरीके से पुलिस कार्रवाइयाँ कर रही है उससे साफ पुलिस की फ्रस्ट्रेशन समझ में आ रही है।
कि किसी की भौगोलिक स्थिति कहीं और है, लेकिन चूंकि उसका बेनिफिट उसको मिल जाएगा कि वो वहाँ नहीं था और हमको तो उसको एक्यूज़ बनाना है, तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के लूपहोल को साबित करती हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने एक बार नहीं सैकड़ों बार कहा है कि हम पुलिस की इन्वेस्टिगेशन, पूरे हिंदुस्तान की कोई भी पुलिस, किसी भी राज्य की पुलिस हो, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन पे कोई भरोसा पूरी तरीके से नहीं किया जा सकता।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो कहीं ना कहीं पुलिस की मंशा पे और उनकी इन्वेस्टिगेशन पे लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। अब देखना यह है कि कानपुर पुलिस जो दावे कर रही है क्या उसे कोर्ट में साबित कर पाएगी या नहीं। वीडियो जर्नलिस्ट अमित के साथ सिमर चावला, Kanpur Tak.